किसान भाइयों नमस्कार। किसान खबर चैनल पर आप सभी लोगों का मैं हेमंत यादव स्वागत करता हूं। दिनांक 29 दिसंबर 2022 हो चुका है। आज अलवर मंडी में क्या आवक देखने को मिली थी, क्या भाव देखने को मिली थी, ये सभी जानकारी होने वाली है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और जो अलवर से बाहर के जो किसान भाई हैं या व्यापारी हैं वो हमेशा फ़ोन भी करते हैं और कमेंट के माध्यम से भी पूछते हैं कि अलवर का जो प्याज है वो कितने दिन और चलेगा। तो ये सभी जानकारी होने वाली है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। तो बात करें अगर आज की आवक की, तो आवक लगभग वही चालीस से पचास हज़ार कट्टों के आसपास नज़र आ रही थी अलवर की मंडी में। और भाव की बात करें तो एक लोट अशोक भाई के पास बिका था साढ़े आठ सौ के आसपास और बाकी साढ़े सात सौ भी बिके हैं। पर जो एवरेज भाव थे वो लगभग चार सौ रुपये से लेकर छः सौ रुपये के बीच में ही थे, छः सौ साढ़े छः सौ रुपये के बीच में। तो ये तो भाव की बात करें। और अगर किसान भाइयों जो प्याज की अगर आवक कितने दिन और आएगी तो उसके बारे में अभी मैं आपको किसान भाइयों बता देता हूँ कि अलवर में अभी भी प्याज लोगों के खेतों में खड़ा हुआ है, तो उम्मीद है पंद्रह बीस दिन और चलेगा और थोड़ा बहुत और ऊपर भी हो सकता है, पर अभी पंद्रह दिन तो कम से कम मानो पंद्रह बीस दिन तो आराम से चलेगा प्याज, क्योंकि किसान भाई खेतों में खड़ा है वो प्याज भी अगर मार्केट में आएगा तो दस से पंद्रह दिन लग जाएंगे। तो ये था आज का ताज़ा अपडेट। अगर वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।